दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे cricket India और डेली क्रिकेट के एक और नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज तारीख हो चुकी है 3 मई 2024 और इस वीडियो में हम रोजाना की तरह बात करने वाले हैं आज दिन भर में क्रिकेट के रिगार्डिंग जितनी भी बड़ी बड़ी खबरें, ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आ रही है, सभी अपडेट्स को वन बाय वन बिल्कुल अच्छी तरह से डीपली हम इस वीडियो में एनालिसिस करने वाले हैं। इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। तो आपका समय यहां पर बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करेंगे। चलिए फटाफट हम बात करते हैं आज दिन भर की क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरों की। तो पहली और सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है क्रिकेट का महासंग्राम यानी टाटा IPL 2024 को लेकर, जहां पर रोजाना की तरह IPL 2024 में कल भी हमें बहुत ही इंटरेस्टिंग, रोमांचक और शानदार मैच देखने को मिला, जहां पर IPL 2024 के दो सबसे तगड़े अपोनेंट सामने सामने थे। सनराइजर्स हैदराबाद के सामने थी राजस्थान रॉयल्स की टीम। हैदराबाद टीम के होम ग्राउंड में हमें यह जबरदस्त मैच देखने को मिला था। इस शानदार मैच के दौरान बहुत कुछ हमें देखने को मिला, काफी सारे बड़े बड़े ऐतिहासिक रिकॉर्ड्स भी इस शानदार मैच के दौरान यहां पर बने। और इस शानदार मैच के बाद IPL 2024 की points table में भी हमें काफी सारे बड़े बड़े चौंकाने वाले उलटफेर यहां पर देखने को मिले हैं। तो भाई चलिए सबसे पहले हम थोड़ा सा इस शानदार मैच के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो दोस्तों IPL 2024 की दोनों स्ट्रॉन्गेस्ट टीमें जब आमने सामने थी, वहां पर हैदराबाद की टीम को पहले बल्लेबाजी करने का मौका मिला। सनराइजर्स हैदराबाद के बल्लेबाजों ने सीरियसली बहुत ही जबरदस्त डोमिनेटिंग बल्लेबाजी यहां पर शुरुआत में की। जी हां, हैदराबाद टीम का जो बैटिंग स्कोर कार्ड है उसको आप सभी लोग स्क्रीन पर बिल्कुल क्लीन एंड क्लियरली देख पा रहे होंगे, जहां पर आप देख सकते हैं कि ट्राविस हेड ने यहां पर 44 गेंदों में अट्ठावन रन बनाए, 3 छक्के लगाए। अभिषेक शर्मा ने 10 गेंदों में 12 रन बनाए थे। अनमोल प्रीत सिंह यहां पर 5 गेंदों में 5 रन बनाकर आउट हो गए थे। लेकिन उसके बाद नीतीश रेड्डी और एनरिच क्लासेन ने जबरदस्त तूफानी बल्लेबाजी की। नीतीश कुमार रेड्डी ने 42 गेंदों में 76 रनों की पारी खेली, जिस दौरान 3 चौके और 8 लंबे लंबे छक्के लगाए। वहीं दूसरी तरफ एनरिच क्लासेन ने 19 गेंदों में नाबाद 42 रनों की पारी खेली, जिस दौरान 3 छक्के और 3 चौके लगाए। इस तरह से पहले बल्लेबाजी करने उतरी सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने अपने 20 ओवर में 3 विकेट के नुकसान पर 201 रन बनाए थे। 202 रनों का एक बहुत ही अच्छा और विशाल टारगेट यहां पर राजस्थान रॉयल्स के सामने था। राजस्थान रॉयल्स की टीम को भी शुरुआत यहां पर ठीक ठाक मिल गई थी। राजस्थान रॉयल्स टीम का जो बैटिंग स्कोर कार्ड और साथ ही साथ इस शानदार मैच का जो रिजल्ट है उसको आप सभी लोग स्क्रीन पर बिल्कुल क्लीन एंड क्लियरली देख पा रहे होंगे। Sunrisers Hyderabad versus Rajasthan Royals match के दौरान काफी सारे बड़े बड़े हैरान करने वाले रिकॉर्ड्स भी यहां पर बने, जिनमें कुछ अच्छे रिकॉर्ड्स भी हैं, कुछ बुरे रिकॉर्ड्स भी हैं। चलिए सभी उन रिकॉर्ड्स के ऊपर हम नजर डाल लेते हैं। तो दोस्तों पहला रिकॉर्ड यहाँ पर युजवेंद्र चहल के नाम हुआ। जी हाँ, राजस्थान रॉयल्स टीम के बहुत ही लाजवाब स्पिनर, लेकिन कल का दिन उनके लिए कुछ खास नहीं था। आईपीएल हिस्ट्री का उन्होंने अभी तक का खुद का पर्सनली सबसे एक्सपेंसिव स्पेल डाला, जहां पर उन्होंने अपने चार ओवर्स में कुल 62 रन यहां पर लुटाए। हालांकि आपको बताना चाहूंगा कि रिसेंटली उनको T20 World Cup 2024 के लिए भारतीय टीम के स्क्वाड में चुना गया है और भाई परफॉर्मेंस थोड़ा सा अच्छा दिखाने के विरोध में उन्होंने बिल्कुल मतलब बहुत ही घटिया परफॉर्मेंस यहाँ पर करके दिखाया और भी उन्होंने यहाँ पर अपनी आईपीएल हिस्ट्री का सबसे एक्सपेंसिव स्पेल आईपीएल 2024 में कल खेले गए मैच में डाला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले रिकॉर्ड के बारे में। तो अगला रिकॉर्ड भी यहाँ पर युजवेंद्र चहल के नाम ये, जहां पर भाई आपको बताना चाहूंगा युजवेंद्र चहल ने अपने करियर में कल फाइनली यहाँ पर 300 टी ट्वेंटी मैचेस कंप्लीट कर ली हैं। इस खिलाड़ी के लिए एक बहुत ही बड़ी पर्सनल अचीवमेंट यहाँ पर है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले रिकॉर्ड के बारे में। तो अगला रिकॉर्ड यहाँ पर नीतीश कुमार रेड्डी ने अपने नाम किया, जहां पर नीतीश कुमार रेड्डी ने कल खेले गए शानदार मैच में बयालीस गेंदों में ताबड़तोड़ छिहत्तर रनों की पारी खेले, जिस दौरान आठ लंबे लंबे छक्के भी लगाए थे और भाई इनका ये आईपीएल का हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर यहां पर बन गया। इनकी करियर की ये बेस्ट इनिंग करंटली यहां पर बन गई है। आपके वही Sunrisers Hyderabad versus Rajasthan Royals match के बाद IPL 2024 की points table में भी हमें काफी सारे बड़े बड़े उलटफेर यहां पर देखने को मिले हैं। जी हां, IPL 2024 की जो नई points table है उसको आप सभी लोग स्क्रीन पर बिल्कुल क्लीन एंड क्लियरली देख पा रहे होंगे, जहां पर करंटली अभी भी आपकी टेबल टॉप पर राजस्थान रॉयल्स की टीम है जो ऑलरेडी यहां पर IPL 2024 के प्लेऑफ्स में क्वालिफाई कर चुकी है। उसके बाद भाई आपकी सेकंड थर्ड नंबर पर केकेआर लखनऊ की टीम है। उसके बाद भाई नीचे आपकी सीएसके हैदराबाद जैसी टीमें हैं। छठे सातवें नंबर पर दिल्ली कैपिटल्स, पंजाब किंग्स जैसी टीमें हैं। आठवें नंबर पर गुजरात टाइटंस है। नौवें और दसवें नंबर पर मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम है जो IPL 2024 के प्लेऑफ्स के सफर से पूरी तरह से टोटली यहां पर रूल्ड आउट हो चुकी है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर निकल कर आ रही है IPL 2024 में आज होने वाले मैच को लेकर, जहां पर रोजाना की तरह आज भी हमें बहुत ही इंटरेस्टिंग, लाजवाब, शानदार, धमाकेदार मैच देखने को मिलेगा, जहां पर मुंबई इंडियंस हार्दिक पांड्या की मुंबई इंडियंस के सामने होने वाली है श्रेयस अय्यर की कोलकाता नाइट राइडर्स। यहां के क्या टीम IPL 2024 के प्लेऑफ्स के रेस के बिल्कुल करीब यहां पर है। वही दूसरी तरफ आपकी मुंबई इंडियंस की टीम IPL 2024 के प्लेऑफ्स के सफर से पूरी तरह से टोटली रूल्ड आउट हो चुकी है क्वालिफिकेशन के। यहां पर फिलहाल करंटली जीरो परसेंट चांसेस, यानी भाई कोई भी चांस नहीं है कि मुंबई इंडियंस अभी भी यहां पर क्वालिफाई कर सकती है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि मुंबई टीम की होम ग्राउंड में ही वानखेड़े स्टेडियम में हमें यह मैच देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों वो कहते हैं ना, जब कोई बाहर जाता है तो भाई और टीमों के लिए दिक्कत बनकर जाता है और भाई ये बाहर हो चुकी है, टूर्नामेंट को बिल्कुल खुलकर खेलेंगे तो भाई केकेआर को अपनी पूरी तैयारियों के साथ उतरना पड़ेगा, क्योंकि भाई अगर यहाँ पर केकेआर टीम का जलवा हमें मतलब मुंबई इंडियंस का जलवा देखने को मिल जाता है तो भाई कहीं ना कहीं केकेआर के लिए आने वाले समय में थोड़ी सी दिक्कतें यह टीम जरूर पैदा कर सकती है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि IPL 2024 के दौरान आप सभी cricket India फैमिली के मेंबर्स के लिए हमारे Telegram चैनल पर एक स्पेशल गिव अवे चल रहा है, जहां पर आप में से 300 लकी सब्सक्राइबर्स जीतने वाले हैं अपनी फेवरेट आईपीएल टीम की जर्सी, अपनी फेवरेट आईपीएल टीम की कैप, अपनी फेवरेट आईपीएल टीम की रिस्ट वॉच। करना कुछ भी नहीं है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में आपको हमारे Telegram चैनल का लिंक मिलेगा। जाइए फटाफट Telegram फैमिली का हिस्सा बन जाइए। जैसे आप हमारे उस Telegram चैनल को ज्वाइन करेंगे उसी वक्त आप इस शानदार गिव अवे का हिस्सा बन जाएंगे। IPL 2024 के ग्रैंड फिनाले फाइनल मैच वाले दिन यानी भाई 26 मई को हम इस शानदार गिव अवे के रिजल्ट की अनाउंसमेंट करेंगे, जहां पर आप में से 300 लकी सब्सक्राइबर्स जीतने वाले हैं सभी बड़े बड़े गिफ्ट। तो जाइए फटाफट इस शानदार गिव अवे का हिस्सा बन जाइए। तो चलिए बात करते हैं अगली खबर की। तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है IPL 2024 के प्लेऑफ्स की टीम्स को लेकर। कौन होगी वो टॉप 4 टीमें जो हमें IPL 2024 के प्लेऑफ्स में क्वालिफाई करती हुई नजर आने वाली है। सीरियसली थोड़ा सा कंपटीशन अब यहां पर कम हो गया है, क्योंकि भाई आपकी दो टीमें तो टोटली रूल्ड आउट हो चुकी है। आपकी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु, आपकी मुंबई इंडियंस, दोनों टीमें जो one of the most strongest टीमें अब की बार आईपीएल में दिखाई दे रही थी, वो दोनों टीमें ऑलरेडी यहां पर बाहर हो चुकी है। टॉप 4 में किन किन को जगह मिलेगी, मेरी प्रिडिक्शंस के बारे में बात करते हैं। तो भाई सबसे पहले आपकी राजस्थान रॉयल्स की टीम जो ऑलरेडी यहां पर IPL 2024 के प्लेऑफ्स में क्वालिफाई कर चुकी है। सेकंड नंबर पर कौन होगा? I think मेरे हिसाब से स्ट्रेंथ को देखते हुए कोलकाता नाइट राइडर्स प्लेऑफ्स में क्वालिफाई करने वाली सेकंड टीम यहां पर बनने वाली है। Third team Lucknow super giants ने तगड़ा कमबैक करके दिखाया है। पॉइंट्स टेबल में भी फिलहाल इन्होंने बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस किया, जिसके चलते लखनऊ भी, भी अब की बार शायद डेफिनेटली यहां पर क्वालिफिकेशन के लिए जाने वाली है। फोर्थ सपोर्ट किसको मिलेगा? होगी सनराइजर्स हैदराबाद या फिर होगी चेन्नई सुपर किंग्स। बड़ा सस्पेंस बरकरार रहेगा, लेकिन इन दोनों में से कौन सी टीम नंबर 4 पर क्वालिफाई करेगी IPL 2024 के प्लेऑफ्स में, आपको क्या लगता है? आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की। तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है चेन्नई सुपर किंग की टीम को लेकर। जी हां, बहुत ही बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज है। सीएसके टीम को अगले मैच से पहले एक बहुत ही तगड़ा और बड़ा झटका यहां पर लग गया है, जहां पर इस टीम का बॉलिंग डिपार्टमेंट सीरियसली बहुत ही बड़ी दिक्कतों में यहां पर आ गया। एक तरफ जहां पर अभी तक इस टीम के दो खिलाड़ी तीक्ष्ण और पथिराना अपनी नेशनल ड्यूटीज की वजह से वापस आईपीएल को ज्वाइन नहीं कर पाए हैं, कुछ वीजा काम करा रहे हैं। भाई आपको पता है कि आईपीएल के जस्ट बाद T20 worldcup होने वाला है, श्रीलंकन टीम भी वहां पर ट्रेवल करेगी, तो वीजा का काम चल रहा है, जिसके चलते वो अपने देश के भाई दूसरी तरफ बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने भी ऐसा ऐलान कर दिया वापस अपने आईपीएल को छोड़कर आ जाइए। उन्होंने मुस्तफिजुर रहमान को वापस अपने देश बुला लिया है। चेन्नई सुपर किंग के लिए आगामी मैचेज में यह प्लेयर अवेलेबल नहीं होगा, जिसके चलते भाई अब सीएसके के लिए सीरियसली बहुत ही बड़ी दिक्कतें यहां पर होने वाली है। तुषार देशपांडे जैसे खिलाड़ी भी इंजर्ड और देख दो प्लेयर्स के नाम थे जो फिलहाल थोड़ा सा सफर कर रहे हैं, जिसके चलते सीएसके टीम का बॉलिंग डिपार्टमेंट सीरियसली करंटली बहुत ही जबरदस्त सॉरी बहुत ही बुरी फॉर्म में यहां पर नजर आ रहा है।
थोड़ी सी दिक्कत है यहाँ पर इनके लिए जरूर बढ़ गई है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, दो खबर निकल कर आ रही है T20 World Cup 2024 को लेकर, जहां T20 World Cup की सभी डिटेल्स ऑलरेडी रिवील हो चुकी है, जहां पर 1 जून से 29 जून के बीच यह शानदार टूर्नामेंट हमें दो कंट्रीज में, जी हां वेस्ट इंडीज और यूनाइटेड स्टेट्स में देखने को मिलने वाला है। काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग, रोमांचक, शानदार, लाजवाब ये पूरा का पूरा टूर्नामेंट होने वाला है। सभी डिटेल्स यहाँ पर ऑलरेडी रिवील हो चुकी है और भी आपको बिल्कुल क्लियर कट पहले से ही पता है, जहां पर भी मैंने आपको बताया था कि भाई आपके यहाँ पर पूरा शेड्यूल आ चुका है, पूरा कार्यक्रम आ चुका है, नए ग्रुप्स डिसाइड हो चुकी है, ग्रुप्स के हिसाब से मैचेस होने वाले हैं और भाई लगभग सभी टीमों के फाइनल स्क्वाड्स की लिस्ट भी आ गई है। आज दोपहर को अपने चैनल पर आपको एक स्पेसिफिक वीडियो देखने को मिलेगी जहां पर हम T20 World Cup में पार्टिसिपेट कर रही 20 की 20 टीमों के फाइनल स्क्वाड्स को बिल्कुल अच्छी तरह से डीपली यहां पर एनालिसिस करने वाले हैं। लेकिन टीम इंडिया के सिलेक्शन को लेकर कुछ ब्रेकिंग न्यूज यहां पर निकल कर आई है। जब से भारतीय टीम का सिलेक्शन हुआ है तो जिन जिन खिलाड़ियों का सिलेक्शन हुआ वो सभी खिलाड़ी आईपीएल में एकदम से बिल्कुल फ्लॉप यहां पर हो गए हैं। गेंदबाज पिट रहे हैं, बल्लेबाज अपना खाता नहीं खोल पा रहे हैं, एक दो रन बनाकर आउट हो रहे हैं और भाई मतलब जो ऑलराउंडर्स थे उनके बल्ले से गेंद से कुछ हो नहीं रहा है और भाई कहीं ना कहीं सीरियसली बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटमेंट यहाँ पर करंटली फील हो रही है। लेकिन भाई अब सिलेक्शन हो चुका है, कोई खास चेंज, कोई बड़ा चेंज यहाँ पर नहीं होगा। खैर दोस्तों जैसे कोई चेंज यहाँ पर होता है, भाई 25 मई तक का टाइम है, एक दो प्लेयर्स को अगर आप स्वैप करना चाहते हो तो स्वैप कर सकते हैं। तो भाई जैसे यहाँ पर नेक्स्ट अपडेट आएगा तो अपडेट मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर निकल कर आ रही है चैंपियंस ट्रॉफी 2025 को लेकर। जहां कल अचानक से यहां पर इंटरनेट पर बहुत सारी बड़ी बड़ी खबरें मिली, जहां पर आपकी भारतीय टीम ने पाकिस्तान ट्रेवल करने से मतलब ऐसा बताया था, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ऐसा बोला था कि भाई भारतीय टीम मान गई है चैंपियंस ट्रॉफी खेलने के लिए उनको पाकिस्तान आना पड़ेगा, सभी के सभी मैच हमें लाहौर में भारतीय टीम के देखने को मिलेंगे। लेकिन उसके बाद यहां पर कल हमें बीसीसीआई की तरफ से भी कुछ अपडेट्स देखने को मिले, जहां पर ऐसा करंटली क्लेम किया गया है कि भाई भारत भारतीय टीम पाकिस्तान के दौरे पर नहीं जाएगी, इस न्यूट्रल वेन्यू पर हमें चैंपियंस ट्रॉफी के मैचेस देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ दिन भर क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरें, इन सभी खबरों के ऊपर आपके क्या ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल की वीडियो में इतना ही, ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए भी subscribe cricket India. Thanks for watching.